दोस्तों, हमें ये तो पता है कि किसी प्लैनेट के पास एक से ज़्यादा मून हो सकते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं ब्रह्मांड में कई ऐसे सोलर सिस्टम पाए जाते हैं जिसमें दो स्टार किसी कॉमन पॉइंट की परिक्रमा करते हैं। स्टार के इस सिस्टम को Binary Star सिस्टम कहा जाता है। Binary Star सिस्टम में दो स्टार आपस में गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा बंधे होते हैं। इस सिस्टम में एक स्टार का आकार बड़ा और एक स्टार का आकार छोटा भी हो सकता है। Binary Star सिस्टम में स्थित दोनों स्टार का अपना एक प्लैनेटरी सिस्टम भी हो सकता है। साथ ही इस सिस्टम में कई ऐसे प्लैनेट भी हो सकते हैं जो इन दोनों स्टार की एक साथ परिक्रमा करते हों। जो प्लैनेट एक स्टार की परिक्रमा करता है उसे और जो दोनों स्टार की परिक्रमा करता है उसे पी टाइप प्लैनेट कहा जाता है।
एस टाइप,
सन सोलह सौ सोलह में पहली बार गैलीलियो ने Binary Star सिस्टम की खोज की थी। फिर बाद में अठारह सौ दो में विलियम हर्मेस नामक एक वैज्ञानिक ने ऐसे सात सौ Binary Star सिस्टम का एक लिस्ट बना लिया था। विलियम ने ही पहली बार इसे Binary Star सिस्टम का नाम दिया था। Binary Star सिस्टम में दो स्टार के बीच की दूरी लगभग एक से सौ एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट तक हो सकता है। आपको बता दें कि सूर्य और पृथ्वी के बीच की दूरी को एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कहा जाता है।
जो कि लगभग एक सौ पचास मिलियन किलोमीटर है।
रात के समय आसमान में दिखाई देने वाले स्टार में से लगभग सत्तर percent star binary star system हो सकते हैं। हमारे सन से सबसे नज़दीकी स्थित Alpha Centauri A and B एक Binary Star सिस्टम है जिसके स्टार के बीच की दूरी लगभग तेईस एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट है। तो आज का यह वीडियो यहीं तक था। अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.